दूत में ये एक चीज मिला करके पीलो नसों में ब्लॉकेज, हदी का दर्द, कॉलिस्ट्रोल का बढ़ा होना, ट्राइगलिस्राइट्स का बढ़ा होना, डाबिटीज होना और अगर आपका खून गाड़ा है, या नसों के ब्लॉकेज है, वेरिकोज वेंस की प्रॉब्लम है, जॉइंट्स में पेन रहता है, जॉइंट्स में हमेशा सूजन रहती है और आपको चलने फिरने में भी दिक्कत होती है रोजाना के काम करने में भी दिक्कत होती है तो ये प्रॉब्लम आपकी हमेशा के लिए खतम हो जाएगी जी हाँ आज एक ऐसी रेमिडी आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो की उम्र बढ़ने के चलते होने वाली ये सब बिमार हो रही है तो भी ये आपको चुस्त दुरुस्त बनाएगी और आपकी बॉड़ी को हल्दी रखेगी आपकी हड़ियों को स्ट्रॉंग बनाएगी नसों में ब्लॉकिज नहीं होगी इसे आप एस टोनिक रात को सोते समय दूद के साथ मिला करके पीछे देखे आपको पहले आपको क्या करना है आपको लेनी है अलसी में होता है लाइनलिक एसिड उच्च मात्रा में प्रोटीन होता है अलसी में साथ ही साथ कैल्शियम का खजाना है अगर आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है विटमिन डी 3 की कमी है तो अलसी बहुत अच्छी है आपके लिए इसको तीसी भी कहा जाता है इसको लिंसिड के नाम से भी जाना जाता है और ये आपके इम्यून सिस्टम को बहुत स्ट्रॉंग बना देती है अलसी आपके जोडों के दर्द को दूर करती है उनकी सूजन को दूर करती है साथ ही साथ जिनको साइटिका की प्रॉब्लम रहती है या जुखाम रहता है दमा रहती है खांसी रहती है उनके लिए अलसी बहुत अच्छी होती है वात कफ दोश को दूर करती है अलसी और साथ ही साथ थाइरोइड में भी अलसी बहुत अच्छी है तो आपको क्या करना है आपको एक पैन में तक्रीबन तीन से चार चमच अलसी डाल देनी है, हलका हलका आप इसे भून लेंगे, बहुत जलानी नहीं है अलसी को, हलका हलका ड्राय रोस्ट करना है, जब अलसी भूनने लगेगी तो इस तरहां से ये उपर की तरफ उठने लगेगी, और एक अलग सी शाइन इसमें आ जाएगी, ये देखे अलसी बुन चुकी है, इसे आपने थोड़ा सा थंडा कर लेना है, और थंडा करने के बाद आप इसे मिक्सर ग्राइंडर में डाल के अच्छे से पीस लेंगे, महीन पाउडर बना लेंगे, ठीक है जी, दूसरी चीज इस पाउडर म का पेन दूर होगा, कॉलिस्ट्रोल अगर जमा हुआ है, वो दूर होगा, साथ ही साथ ये डाबिटीज, या मदुमे की या शुगर की बिमारी को दूर करने के लिए भी बहुत अच्छी होती है, तो आप इसमें एक चमच सौंट एड़ कर देंगे, आप चाहें तो घर में अद्रक को सुखा लें और फिर उसका पाउडर बना लें पीस करके या फिर मार्किट से सौंट पाउडर भी ले सकते हैं, थर्ड इंग्रीजिन जो हमने इसमें एड़ करना है वो है दाल चीनी, दाल चीनी आपको एक चुथाई चमच एड़ करनी है, इससे ज्यादा नहीं दाल चीनी कॉलिस्ट्रोल रिड्यूस करती है, और साथ ही साथ आपकी हद्यों के दर्द को भी दूर करती है, और नसों के रोगों के लिए दाल चीनी बहुत अच्छी होती है, तो एक चुथाई चमच दाल चीनी आपको जॉइंट पेन की प्रॉब्लम है, घुटनों में दर्द रहता है, कंदे में दर्द रहता है, बैक में पेन रहता है, या फिर आपकी एडी में दर्द रहता है, तो इन सभी प्रॉब्लम को भी दूर करती है, दाल चीनी और साथ ही साथ ऐसीडिटी को भी डियोस करती है, चोथा इंग्रीडियन जो आपने इस पाउडर में आड करना है वो है healthy powder healthy powder आपके joint pain के समस्य को दूर करेंगी आपके liver के लिए बहुत अच्छा होता है healthy powder और साथ ही साथ diabetes के लिए बहुत अच्छा है आपकी sugar level को maintain करता है healthy और नसों में blockage को भी दूर करता है तो आदा चमच हल्दी पाउडर एड़ करेंगे हल्दी को आपने गांट के रूप में मार्किट से खरीदना है और उसे घर में लाकर के पीसना है कभी भी कोई भी टोनिक आप हेल्थ टोनिक बना रहे हो मार्किट की पिसी हुई हल्दी उसमें बिल्कुल मत यूज़ कीज़ेगा मार्किट से गांटे खरीद लीज़े हल्दी की और उन्हें घर में लाकर के पीस है थोड़ी सी मेहनत जरूर है लेकिन आपको प्यूर चीज़ मिल रही है अब सुन लीजिए कि इस पाउडर को आपने कैसे यूज़ करना है कब यूज़ करना है कितनी मात्रा में यूज़ करना है इसको आपने दूड के साथ ही लेना है अब कुसलो कहेंगे कि हम दूड नहीं पीते हैं तो आप आमड मिल्क ले सकते हैं या फिर coconut milk ले सकते हैं ठीक है लेकिन दूद के साथ ही लेना है दूसरी चीज कितनी मात्रा में लेना है एक चमच आपने इस powder का लेना है और उसे एक गलास दूद में add करके बीना है ठीक है तब लेना है रात को सोने से जस्ट पहले लेना है रात को सोते समय ही इस remedy को लेंगी रात को सोने से पहले लीजेगा इस तरहां से तकरीवन 20 से 25 दिन लेकर के देखे आपको अपनी हालत में सुधार देखने लगेगा नसो में blockage दूर होने लगेगी हदी का दर्द खतम हो जाएगा कॉलिस्ट्रोल रिडियूस होने लगेगा आपका blood sugar level नॉर्मल आने और अगर आपको mobility में कोई problem है चलने फिन में दिक्कत है सीडियां चलने में दिक्कत है या बैठे बैठे यूनों आपके हाथ पैर सो जाते हैं तो भी यह remedy आप यूज करके देखे आपको first day से सुधार दिखने लगेगा और यह tried and tested remedy है tried and tested formula है जरूर यूज कीजेगा इसक पर भी follow कर सकते हैं और नीचे comment box में comment देकर जरूर बदाएगा कि आपको किस तरह के results मिले तो यह था मेरा आज का वीडियो उमीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा like कीजेगा इस वीडियो को share कीजेगा उन लोगों के साथ जिनको यह problem है और साथ ही साथ अग अपने चानल पर upload करूँगी तो फिर मिलते हूँ आपसे एक अच्छे से वीडियो के साथ तक तक के लिए अच्छान रखिए खुश रखिए और खुश्यां बाढ़ते रहिए बाबाई